एक सेठ था, उसका व्यापार काफी जोरों से चल रहा था, किंतु उसके दिल में साधु संतों के प्रति प्यार की भावना थी। आए गए अतिथियों की सेवा भी करता था। एक बार एक संत उसके घर पर आकर रुक गए। उसने संत की आवभगत की, अपने घर पर भोजन कराया। संत जी बड़े प्रसन्न हो गए और सोचने लगे कि इस सेठ की आत्मा का कल्याण करना चाहिए। उन्होंने सेठ से कहा कि भाई, मैं तुम्हें आत्म कल्याण का मार्ग बताना चाहता हूँ, क्या तुम मार्ग लेना चाहोगे? सेठ ने कहा कि महाराज, अभी तो मैं बहुत व्यस्त हूँ, आप कुछ दिन बाद आएं और मुझे मार्ग बता दीजिए ताकि मैं आत्मचिंतन में समय दे सकूं। संत जी चले गए। दो तीन वर्ष के बाद संत फिर उस सेठ के घर पहुंचे तो सेठ तो घर में था ही नहीं। उसके बच्चों ने संत जी की आवभगत की और बताया कि उनके पिता अर्थात वह स्वर्ग सुधार गया। संत ने ध्यान लगाया तो देखा कि वह सेठ तो अपने ही घर में बैल की योनि में आया है। उन्होंने बच्चों से पूछा, क्या तुम्हारे घर में कोई नया बैल आया है? उन्होंने बड़ी प्रसन्नता से कहा कि हाँ, और संत को दिखाया। संत ने बैल के कान में कहा, देखो तुम काम में फंस रहे, आत्म कल्याण का मार्ग नहीं लिया और तुम्हारी योनि बदल गई। क्या अब तुम अपना आत्म कल्याण करना चाहते हो? बैल बोला, महाराज, अभी तो मैं खेत जोतने में व्यस्त हूँ, गाड़ी हाँकता हूँ, कुछ दिन बाद आप आए। संत जी फिर लौट गए। कुछ दिन बाद संत फिर वापस आए। उन्होंने बच्चों से पूछा, तुम्हारा वह बैल कहाँ गया? बच्चों ने कहा, महात्मा जी, वह तो मर गया। संत ने पुण्य ध्यान लगाया तो मालूम हुआ कि वह बैल तो अपने ही दरवाजे का कुत्ता बनकर आया है। उन्होंने बच्चों से कहा कि तुम्हारा यहाँ कोई काला कुत्ता है? बच्चों ने कहा, हाँ महात्मा जी, बहुत ही अच्छा कुत्ता है। वह कुत्ता बहुत छोटा है, अभी से भौंकता है। उन्होंने कुत्ते को संत जी को दिखाया। संत कुत्ते के पास जाकर बोले, भाई, अब अपनी आत्मा का कल्याण करा लो। कुत्ता बोला, महाराज, अभी तो मैं घर की रखवाली करता हूँ। छोटे छोटे बच्चे बाहर दरवाजे पर ही गंद कर देते हैं, उन्हें भी साफ करता हूँ। आप कुछ दिन बाद आए, मैं फिर आत्म कल्याण कराऊंगा। संत महाराज फिर लौट गए। संत सोचते रहते कि मैंने सेठ की रोटी खाई है, जब तक मैं उसकी आत्मा का कल्याण नहीं करूँगा तब तक साधु कर्म को पूरा नहीं कर पाऊंगा। साधु जल्दी से जल्दी उसकी आत्मा का कल्याण करना चाहता था। कुछ दिन बाद साधु फिर उसी सेठ के घर पहुंचे। उन्होंने बच्चों से पूछा, वह काला कुत्ता कहाँ गया? बच्चे बोले, वह तो मर गया। संत ने पुण्य ध्यान करके देखा तो मालूम हुआ कि वह सांप बनकर अपने धन की रक्षा कर रहा है। संत ने कहा, तुम्हारे पिता ने तुम लोगों के लिए धन संपत्ति कुछ रखी है? वह बोले, महाराज जी, रखी तो है, किंतु जब हम उसे लेने जाते हैं तो वहाँ एक सांप आकर बैठ गया है, वह फूफा कर मारता है। संत ने कहा कि तुम मेरी बात मान लो, तुम लोग डंडे लेकर चलो, मैं तहखाना खोलूंगा, वह सांप फूफा कर मारेगा, तुम लोग उसे डंडे से मारना, किंतु ये ध्यान रखना कि उसके सिर पर चोट न लगे, नहीं तो वह मर जाएगा।
बच्चों ने वैसा ही किया। जब सांप घायल हो गया तो महात्मा जी ने उसके कान में कहा कि अब तुम क्या चाहते हो? बोलो, जिसकी रखवाली की वही तुम्हें डंडे से मारकर घायल बना रहे हैं। सांप दर्द और जख्म से बेचैन था। उसने कहा, महाराज, अब असहनीय दर्द हो रहा है, मेरे आत्म कल्याण कर दीजिए। तब महात्मा जी ने सेठ की रोटी की कीमत को चुका दिया, उसकी आत्मा का कल्याण कर दिया, ताकि उसकी जीवात्मा फिर चौरासी योनि में न भटक सके। दोस्तों।